नमस्कार दोस्तो एक गजब की जानकारी आपको दूँगा देखिए mutual fund में आप investment करते हैं अगर आप 5 funded, 1000, 2000, up to 10,000 अगर SIP करते हैं तो definitely आपका जो future का goal होता है 1 करोर का होता है अगर मैं सही कह रहा हूँ तो इस वीडियो को like जरूर करें एक करोर हमें बनाना होता है अपना return के साथ और उसके लिए हम investment continue करते हैं लेकिन एक ऐसा calculator जो की inflation के साथ आपको बताए कि आप एक करोर जितने साल में complete करेंगे उस समय एक करोर की value क्या होगी देखिए हमारे father का देख लीजिए उनका क्या था हमारे mammy papa चाहते थे एक लाख हो जाए आज एक लाख की value कुछ नहीं है फिर 10 लाख हो जाए 10 लाख की value कुछ नहीं है तो आप भी assume कर रहे हैं कि आपके पास एक करोर हो जाए तो आपको यह जानना बहुत जरूरी है कि एक करोर की value जब आपके पास होगी तो उसकी actual value क्या होगी यानि कि आज का एक करोर आपके 15 साल 20 साल के बाद अगर एक करोर भनता भी है तो उसकी value क्या होगी उस वक्त यह जानना बहुत जरूरी है एक calculator के जरीए मैं आपको बताऊंगा वीडियो जादा लंबा नहीं करूंगा बहुत ही informative वीडियो होगी यह हमने calculator open कर लिया यहाँ पे हमने goal amount select कर लिया 10 लाग है यहाँ कर लिया 1 करोड 1 करोड हमें चाहिए माल लिजे कि 20 years में मुझे 1 करोड चाहिए ठीक है और आपको अगर small cap में करते हैं तो माल लिजे 15% का आपको return मिला assume कर लेते हैं ठीक है तो यहाँ लिख लेता हूँ मैं 15% अब 15% का return मिल गया तो calculate कर लिया मैंने देखिए आपको 6,597 almost 6,600 investment करेगा monthly SIP के जड़िये तो आपका जो amount होगा वो 1 करोड हो जाएगा 20 years के बाद लेकिन यहाँ पर जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि देखिए उपर दिया हुआ है adjust goal amount for inflation यानि कि inflation के साथ आप adjust कीजिए तो मैं यहाँ on कर देता हूँ और यहाँ कर देता हूँ 6% का inflation होता है तो 6% कर दिया अब देखिए आपको आज का 1 करोड जो है वो 20 साल के बाद 3 करोड 21,00,000 रुपए आपको चाहिए 1 करोड amount से जितना आज कम कर पाएंगे 20 साल के बाद 3 करोड 21,00,000 रुपए आपको चाहिए आपका S.I.P. amount बढ़ कर हो गया 6,600 से 21,156 मैं यहाँ आपको डराने के लिए नहीं बलकि आपको ये बताने के लिए ये विडियो बनाया कि आप जब भी S.I.P. करते हैं आपका जब भी जॉब करते हैं कहीं भी daily working करते हैं कुछ भी करते हैं मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं जब भी आप S.I.P. आपका income बढ़े S.I.P. के amount ज़रूर बढ़ाए at least 10% से 5% से बढ़ाएं, कुछ भी बढ़ाएं इससे क्या होगा कि आपको ज़्यादा return मिलेंगे तो हिमत नहीं हारना है यहां return लेना है और मैं एक बार और calculate करके दिखा देता हूँ कि आप अगर step up S.I.P. लगाते तो कितना ज़्यादा return आपको मिलता वहाँ पर हमने देखा कि जब हमें एक करोड चाहिए तो वहाँ 6600 का S.I.P. बोला था 20 years के लिए similarly मैं 6600 यहां S.I.P. का amount कर देता हूँ duration हमने 20 years लिया था वही 20 years यहां भी ले लिया मैंने उसके साथ मैंने यहां पर assume कर लिया 15% का return जैसे कि उसमें किया था और साथ में मैं top up percentage कर देता हूँ 10% का मैं yearly top up करूँगा यानि कि 6600 किया हूँ तो next year 7200 का करूँगा तो इस तरह से मैं अगर calculate करता हूँ तो यहां देखिए 1 करोड के जगा almost 1 करोड 83 lakhs बन जा रहे हैं कम से कम हम inflation को beat करते हुए return ले पाएंगे तो याद रखिए जब भी S.I.P. कीजिए step up S.I.P. जरूर कीजिए इस से definitely आपका जो financial goal है वो जल्दी अचीव होगा और आप जल्दी रिच बनेंगे thank you so much for watching this video subscribe और like जरूर करें आपकी प्यार की जरूरत है